हर महिला का सपना होता है कि उसकी काया खुपसूरत दिखे इसके लिए अस्तनों का आकार काफी महत्वर रखता है कई महिलाओं को अपने अस्तनों के आकार को लेकर हमेशा शिकायत रहती है उम्रे के साथ-साथ अस्तनों के आकार का ठेक तरह से विक्सित ना होना उन्हें चि का सामना करना पड़ता है ऐसे में साइड एफेक्ट से बचने के लिए इस वीडियो में हम घरेलू नुस्खों से अस्तन बढ़ाने के तरीके बताएंगे अस्तन बढ़ाने के घरेलू उपाय ना सिर्फ आसान होंगे बलकी सुरक्षित भी होंगे इसलिए बीना देर करते हु में सही आहार या पौश्टिक तत्व ना लेना शामिल है बेशक पुशक तत्व की कमी के कारण ऐसा होता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि अस्तन कम करने के उपाय के तौर पर पौश्टिक तत्व का सेवन करना कम या बंद कर दें अस्तन ना बढ़ेने के कारण में मस्य रही हो तो हो सकता है कि अगली पीडी को भी इसका सामना करना पड़े कभी-कभी तनाव की वज़़ा से हार्मन असंतुलित हो जाते हैं जिस कारण अस्तन ठीक तरह विक्षित नहीं हो पाते अस्तन ना बढ़ेने के कारण में किसी तरह की दबाईयों का असर भी हो सकत दूस्तों, हमने अस्तनों के छोटे होने के कारण की जानकारी दी हैं। जानते हैं लड़ी्स, चेश्ट बढ़ाने के उपाय। स्तन बढ़ाने के तरीके में पहला है मालिश, स्तन बढ़ा करने के उपाय में सबसे पहले बात करते हैं मसाज की यह काफी आसान और सुरक्षित तरीकों में से एक है, हर रोज नहाने से पहले हलकी मालिश से फायदा हो सकता है, मालिश से रक्त संचार में सुधार हो सकता है, जिससे अस्तनों के अकार और साइज में बदला हो सकता है हालाकि संबंद में कोई विज्ञानिक शोध उपलब्द नहीं है तो ये कहपाना थोड़ा मुश्किल है कि यहां कितना असरदार हो सकता है अगर यां सूच रहें कि आसानों सुरक्षित तरीके से अस्तन कैसे बढ़ मेथी के बीज लेनीmäßig है और एक गिलास पीने का पानी लेना है कुप योग का तरीका राद बर मेथी के बीच को पानी में डाल कर भेगने दें अगले पानी को च्छान कर मेठी के बढ़ा करने का घरेलय का बीज में मिस्тоगेनीक प्रभाव दिन करता है इसलिए कई क्रिम में भी इस प्रभाव का सेवन कर सकते हैं अस्तन के साइज को भढ़ाने के उपाय कर Kerry हो सबंद में ncbi की वेब साइट पर्एक प्रक स्टडी प्रकाशित है इस स्टडी में कहागव प्रोड़क्ट में आईसोफ्लॉविन नामक पाइटोइस्ट्रोजन का उच्च अस्तर होता है या दीरे-दीरे अस्तनों के आकार को और घरत्व को बढ़ाने में सहायक हो सकता है वहीं रजोनी वृति यानि मेन पॉच के बाद आईसोफ्लॉविन का सेवन अस्तनों की वृत करने का तरीका इस प्रकार है एक पैन में पानी और सौफ डालकर उबाले इसे पांच से दस मिन तक उबाले जब या पीने लाइक हो जाए तो इसे गरमा गरम पीए स्वाथ के लिए इसमें आप शहद भी मिला सकते हैं इसे रोज कम से कम दो बार पीए रस्तन को बढ़ाने सकती है वहीं जनवरों पर एक शोद में भी इस पश्ट हुआ है कि अस्तनों के विकास के लिए सौफ का इस्तेमाल किया जा सकता है फिलहाल इस बारे में और शोद किया जा रहा है कि किस प्रकार सौफ के सेवन से अस्तनों का कार बढ़ सकता है फिर भी ट्रायल के तौर पर अस्तन बढ़ाने के घरेली नुस्खे में सौफ का उपयोग किया जा सकता है क्यूंकि सौफ एक सुरक्षित हर्ब है पांचवा दूद आप रोज एक गिलर्ज दूद का सेवन कर सकते हैं अगर किसी के मन में सवाला आए कि आसानी से ब्रेश्ट राइज कैसे बढ़ाएं तो दूद अस्तन को बढ़ाने के घरेली नुस्खे में से एक है जैसा वीडियो के शुरुवात में बताया गया कि एस्ट्रोजन हार्मोन इस्तरी के शररिक विकास में सहायक हो सकता है वहीं गय के दूद वान्य डेरी प्रोड़क्ट में एस्ट्रोजन वा प्रोजेश्ट्रोन जैसे हार्मोन के अलावा विटामिन डी भी होता है ये सबी तत्तो इस्तनों काकार बढ़ाने में सहायक हो सकते हैं इसलिए ब्रेश्ट बढ़ाने के तरीके के लिए डेरी प्रोड़क्ट को भी अपने आहार में शामिल कर सकते हैं दोस्तों घरेलू नुस्खों से छाती बढ़ाने का उपाय चान लेने के बाद अब जानते हैं स्तन बढ़ानी के उपाय के लिए exercise के बारे में वीडियो में हम स्तन बढ़ानी के तरीके में कुछ वैयाम की जानकारी दे रहे हैं हालाकि ये स्तन बढ़ा करनी के उपाय के तौर पर कितना लाबकारी हो सकता है इस बारे में कोई सटिक विज्ञानी प्रमान उपलब्द नहीं है। हाँ इतना जरूर है कि इन एक्सरसाइस से अस्तन के आकार पर थोड़ा बहुत फर्क पड़ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वाल पुश अप। इस वियाम को करने के लिए दिवार के सामने खड़े हो जाएं। फिर अपने दोनों हाथ दिवार पर रखें। अब दिवार को धक्का देने की कोशिश करें। और फिर दिवार से दूर जाएं। यह आसानी से होने वाला वियाम है। इसके लिए वैक्ति को जिम जाने की जरुरत नहीं है। इसे घर में ही आसानी से कि किया जा सकता है दूसरा फ्लैट बिंच प्रेस एक्सरसाइस सबसे पहले एक फ्लैट बिंच पर पीड के बल लेट जाएं ध्यान रहे इस दौनान पैर जमीन पर सटे हूं अब अपने हाथों में हलके डंबल्स लें फिर दोनों हाथों को उपर की और उठाएं फिर हाथ को न पुषप की तरह ही होता है फर्क बस इतना है कि इसे दिवार पर ना करके जमीन पर किया जाता है सबसे पहले जमीन पर योग मैट या चादर भी जाने अब पेट के बल लेट जाएं इसके बाद अपने दुरूं हाथों को जमीन पर रखें और पैरों को सीधा रखें ध्या करें ऐसा हर रोज कुछ देर के लिए कर सकते हैं दोस्तों एक्सरसाइस के बाद योगासन के चैज़िये अस्तन का अकार बढ़ाने के आसान तरीके जानते हैं इसमें कोई शक नहीं है कि योग शारिदेक और मांसीख दोनों तरह के व्यक्ति के लिए लाबकारी हो सकता है शुरू करते हैं पहला गौ मुखासन सबसे पहले एक साफ और समतल जमीन पर योग मैट या चादर बिछा कर दंडासन की मुद्रा में बैठ जाएं इस स्थिति में दोनों पैरों को आगे की और फैला लें और हाथों को जमीन पर रखें अब बाएं पैर को मोड़कर दाइं जांग के नीचे से ले जाते हुए अपने नितंब के पास सटाएं फिर दाएं पैर को घुटने से मोड़ते हुए बाएं जांग के उपर ले जाते हुए बाएं नितंब के पास सटाएं अब दाएं हाथ को उपर की और उठाएं और कोहनी से मोड़ते हुए अपने पीट क करने की कोशिश करें अब इसमुद्रा में थोड़ी दिर रहें और समानी गती से सांस लेते रहें धिर धिर अपनी समान्य मुद्रा में वापस आ जाएं अस्तन बढ़ाने के घरेल उपाय के तौर पर हर रोज थोड़ी दिर के लिए गौमुखासन करने का फायदा मिल सकता है दूसरा भुजंगासन भुजंगासन करने का तरीका काफी आसान है सबसे पहले समतल जमीन पर योगमैट या चाद अब गहरी सांस लिते हुए हतिलियों को जमीन के तरफ दबाव डालते हुए अपने शरीर को आधा यानि नाभी तक उपर उठाने की कोशिश करें ध्यान रहे सबसे पहले अपने मोह को आसमान की और पिर सीने को और अंत में पेट के हिस्से को उपर उठाना है इस दौरान थोड़ी दर रहें और समानने तरीके से सांस लेते रहें वेरे धिरे धिरे सांस छोड़ते हुए अपने पहले की मुद्रा में वापस आए धनुरासन योग के लिए भी पहले जमीन पर मैट या चादर बिछा लें अब योग मैट या चादर पर पेट के बल लेड जाए इ ऐसा करते वक्त व्यक्ति का शरीर का आकार धनुष की तरह लगता है थोड़ी दर इस मुद्रा में रहें और समानी गती से सांस लेते रहें फिर लंबी गहरी सांस लेते हुए अपने समानी मुद्रा में वापस आए दोस्तों इस वीडियो में बताये गए किसी भी वियाम ये योग को विशिशग्य की देखरेक में ही करें दोस्तों अस्तन कैसे बढ़ाएं इसके घरे लोग उपाए एकसरसाइज और योग के बाद अब बारी आती है ब्रेश्ट बढ़ाने के लिए क्या खाएं इस वीडियो में चेश्ट को बढ़ाने के उपाएं के लिए चीज, टोफू, काले, प्रोकली, प्याज, टमाटर, सेब, अंगूर, नट्स, वुरीज, और पपीता तोस्तों आईए जानते हैं अस्तन के साइस को बढ़ाने के लिए कुछ और टिप्स के बारे में हमेशा सही पोस्चर में बैठें और खड़े हूं सही साइस के बढ़ा का सेवन करें दोस्तों ये थे अस्तन को बढ़ाने के घरेली उपाय आशा करते हैं कि आसान अस्तन बढ़ाने के उपाय लावकारी साविद होंगे अलाकि अस्तन बढ़ा करने के उपाय के साथ सही आहार और सही रूटीन को फॉलो करना भी आवश्यक है इसके साथ ही अस्त बढ़ाने का घरेलू उपाए जल्दी असर दिखाए और किसी पर देर से अगर अस्तन साइज बढ़ाने की घरेलू नुस्खे उपयोग कर जल्द प्रईणाम ना मिले तो निराश होने की जरुवत नहीं है शरीर को सही आकार में आने के लिए थोड़ा समय लग सकता है क्यों